डिग्गी बाजार के इलाके से कोरोना पॉजिटिव आने एक आने के बाद से अब पुलिस ने सख्ती बरत दी है। कर्फ्यू जैसी स्थिति यहाँ पर पैदा हो गई है और यहाँ पर जो क्लॉक टावर थाना क्षेत्र है,
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
इस पूरे इलाके को सीज कर दिया है पुलिस ने। सीज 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 से यहाँ पर मतलब पुलिस की पूरी तरीके से बैरिकेडिंग से है। पुलिस ने चारों तरफ से इस इलाके को नाकाबंदी कर दी है। यहाँ पर चारों तरफ से बैरिकेडिंग से सारे रास्ते जो हैं वो ब्लॉक कर दिए हैं और अब पुलिस ने यहाँ पर किसी की भी आवाजाही नहीं होने देने का इंतजाम कर दिया है और कोई भी शख्स अब यहाँ से बाहर और यहाँ के यहाँ पर दाखिल नहीं हो सकता है। पुलिस ने यह भी कहा है कि अगर यहाँ पर किसी भी व्यक्ति को आवश्यक वस्तुओं की जरूरत है तो अपनी नज़दीकी दुकान पर पैदल जाए, किसी प्रकार से भी अपने व्हीकल को नहीं ले जा सकता है। टू व्हीलर और फोर व्हीलर इस इलाके के अंदर पूरी तरीके से बंद कर दिए गए हैं। केसरगंज का जो इलाका है, इसके साथ में केसरगंज से जब क्लॉक टावर थाना क्षेत्र की ओर आते हैं, ये जो इलाका है, पुरानी मंडी का जो इलाका है, ये जो पूरा इलाका है, डिग्गी बाजार का जो इलाका है, पूरी तरीके से सीज कर दिया है। सौ लोगों की मेडिकल की टीम यहाँ पर इस वक्त सर्वे कर रही है, जांच पड़ताल यहाँ पर कर रही है और जो आस पड़ोस के जो लोग हैं उनसे गहन पूछताछ चल रही है। इस वक्त यहाँ के आस पड़ोस के जो लोग हैं उनके सिम्टम्स की भी, लोगों में कहीं कुछ खांसी जुकाम जैसे सिम्टम्स है उनको भी देखा जा रहा है, उनकी भी पड़ताल की जा रही है। Ajmer एसपी कुंवर राष्ट्रदीप सिंह ने स्पष्ट तौर पर आदेश ये अपील पूरे शहरवासियों से की है कि किसी को भी घर से बाहर नहीं निकलना है। पुलिस की ये सख्ती थोड़े समय के लिए आपको बुरी लग सकती है, लेकिन ये केवल और केवल आपकी जान के लिए है। किसी की भी जान ना जाए, कोई भी कोरोना पॉजिटिव ना आए, उसके लिए पुलिस की सख्ती बरत रही है। इसलिए पुलिस को इस वक्त सहयोग करने की अपील उन्होंने की है। इसके साथ में अगर किसी भी जो आवश्यक आवश्यक जो इस समय काम है उनसे जुड़े हुए जो लोग हैं उनको अगर कहीं जाना है तो इस इलाके में उनकी एंट्री इस वक्त नहीं है, उनको भी दूसरा रास्ता उपयोग करना है। इस इलाके से पूरी तरीके से पाबंदी पुलिस ने इस वक्त कर दी है। हालांकि अभी जो सूचना हमको मिली है उस सूचना के मुताबिक जो क्लॉक टावर थाना क्षेत्र है इसी इलाके को केवल सीज किया गया है। इसी इलाके में केवल नाकाबंदी पूरी तरीके से की गई है, लेकिन कर्फ्यू के आधिकारिक तौर पर कोई भी अभी तक बयान नहीं आया है। Ajmer एसपी कुंवर राष्ट्रदीप सिंह ने स्पष्ट कहा है कि ये कर्फ्यू जैसे स्थिति बिल्कुल हमने कर दी है, यानी कि कर्फ्यू नहीं लगाया गया है, लेकिन कर्फ्यू जैसी स्थिति यहाँ पर है। उन, उन, उनका जो आधिकारिक बयान आया है उसके अंदर उन्होंने इसको लेकर भी स्पष्ट किया है और उसके साथ साथ वो अपील भी उन्होंने ये की है कि ये पुलिस की जो सख्ती है, इस सख्ती के अंदर जो शहरवासी हैं वो इस वक्त इसको अपनी सेहत, अपनी जान से जोड़कर ही देखें। किसी भी प्रकार से पुलिस किसी से सख्ती नहीं बरतना चाहती है, लेकिन जो वैश्विक महामारी के इस वक्त हालात हैं उसके मद्देनजर अजमेर पुलिस ने सख्ती बरतना शुरू कर दी है।
बाकी पूरे ज़िले में हम जो लॉकडाउन है उसकी पालना करा रहे हैं कठोरता से। कई जगहों से लोग शिकायत भी कर रहे हैं कि पुलिस बहुत सख्ती कर रही है, पर मैं फिर से यही कहना चाहता हूँ कि ये सख्ती इस समय बहुत ज़रूरी है। इस सख्ती के बिना हम इस बीमारी पर काबू नहीं कर सकते।
लगभग हर जगह पर हमने फोर व्हीलर और टू व्हीलर का मूवमेंट बंद करवा दिया है। कोई भी ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर कि हम इन वाहनों को अलाउ करें। हम लोगों से बार बार अपील भी कर रहे हैं कि कम से कम जनरल स्टोर जाने के लिए इन वाहनों का इस्तेमाल नहीं करें। इसके अलावा जो हमारा एक पॉजिटिव केस आने की बात है, उस मामले में हमने जो भी एक किलोमीटर का दायरा है, उस एक किलोमीटर की पेरिफेरी में पूरी तरह से कंप्लीट कर्फ्यू सी स्थिति कर दी है, ताकि वहाँ से अब कोई भी मूवमेंट नहीं हो। वहाँ की दुकानें भी हमने बंद करवा दी हैं। वहाँ के लिए जो भी सप्लाई सिस्टम है वो प्रशासन के द्वारा उसको देखा जाएगा। प्रशासन इंश्योर करेगा कि वहाँ पे प्रॉपर सप्लाई हो सके। बाकी पूरी सख्ती रहेगी। हो सकता है कुछ लोगों को तकलीफ हो, मैं यही सलाह देना चाहूँगा घरों से मत निकलिए, हो सकता है पुलिस की सख्ती से आपको परेशानी हो। अवॉइड करें किसी भी तरह से घर से निकलना। अगर सामान लेना फिर भी ज़रूरी है, पैदल निकलें, क्योंकि पैदल हम लोगों को अपना सामान लेने के लिए जाने दे रहे हैं। आप कृपा करके इन नियमों का पालन करें, क्योंकि इस समय सख्ती से आपको परेशानी भी हो सकती है और अगर इसकी पालना आप नहीं करते हैं तो कहीं ना कहीं गंभीर खतरे का सामना भी आप, आपको करना पड़ना सकता है।
नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।